मिक्सिंग पॉइंट ए ए में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ kale chana ki recipe share करूंगी, तो चलिए शुरू करते हैं। ये मैंने काला चना ले लिया है, जिसे रात भर पानी में भिगो के रख दिया है। और अगर आप रात में भिगोना भूल जाएं तो सुबह बनाने से दो घंटे पहले गर्म पानी में डाल दें, तो आपका चना फूल जाएगा। और अब मैं इसे वॉश कर लूँगी। दो तीन पानी डालकर इसे वॉश कर ले कुछ इस तरह से। फिर इसमें मैं दो बड़े साइज़ का प्याज यूज़ करूँगी। इस तरह से मैंने दो बड़े साइज़ के प्याज को कट कर लिया है। यहाँ पे साबुत गरम मसाला का यूज़ करूँगी। मैं यहाँ पे इलायची, एक बड़ी इलायची ले ली हूँ, दो छोटी इलायची ले ली हूँ और फिर यहाँ पे दो चार मैंने लौंग ले लिया है। आप दो चार लौंग ले लें। और यहाँ पे एक छोटे चम्मच मैंने काली मिर्च ले लिया है, दो तेज़पत्ता, एक सूखी लाल मिर्च और दो दालचीनी, एक चम्मच मैं जीरा ले ली हूँ। इन सभी मसाले को साबुत ही रखना है। साबुत मसाले से आज हम बनाएंगे kale chana ki sabji. यहाँ पे मैंने एक बॉइल्ड आलू ले लिया है, जिसे मैंने बॉइल्ड कर लिया है। इसका यूज़ मैं आपको आगे बताऊंगी। तो यहाँ पे मैंने एक कुकर ले लिया है और चना अब इसमें हम डाल देंगे। चना को डाल दें, फिर इसमें कटे हुए प्याज को डाल दें। कटे हुए प्याज डाल दें और आप मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, इस रेसिपी को देखकर बनाइएगा ज़रूर। और फिर यहाँ पे मैं साबुत सारे मसाले को डाल दूँगी। सारे मसाले साबुत ही रखना है और फिर इसमें डाल देना है। डालकर इसमें मैं मस्टर्ड ऑयल का यूज़ करूँगी। मैं तीन बड़े चम्मच यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल ले लूँगी और आपको मैं दिखा सकती हूँ, यहाँ पे मैंने तीन च-, बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल का यूज़ किया है। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल खाते हो तो उसका यूज़ कर सकते हो, बट मस्टर्ड ऑयल की सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। यहाँ पे मैं आधा चम्मच नमक ले ली हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ले लेना। फिर यहाँ पे मैं हल्दी पाउडर का यूज़ की हूँ, हल्दी पाउडर डाल ले यहाँ पे। और यहाँ पे मैं सब्जी मसाला पाउडर एक छोटे चम्मच सब्जी मसाला पाउडर ऐड कर ली। यहाँ पे लाल मिर्च मैं आधा चम्मच लाल मिर्च ले ली हूँ, आप अपने तीखा जैसा खाते हो उस अकॉर्डिंग कर ले। सारे मसाले को डालकर अब मैं इसे हाथ की सहायता से इस तरह से अच्छी तरह से मिक्स कर ले। हाथ की सहायता से मिक्स करें, ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाएगी। और इसे गैस पे अभी नहीं चढ़ाना, सारे मसाले को आप नीचे ही मिक्स कर ले और उसके बाद हम इसे गैस पे चढ़ाएंगे। तो चलिए अब मैं आपको दिखाऊंगी। यहाँ पे मैं गैस को ऑन कर ली हूँ और फ्लेम को आप मीडियम रखें। इस सब्जी को मीडियम फ्लेम पे आप थोड़ी-थोड़ी देर पे हिलाते हुए पकाएं। बहुत ही टेस्टी सब्जी बनेगी, इतनी स्वादिष्ट कि मैं बता नहीं सकती हूँ।
एक बार आप इस सब्जी को बना के ज़रूर देखना। ये मेरे पापा की ट्रिक्स है, वो इसी तरह सब्जी बनाते थे। अब मैं इसे एक चमचे की सहायता से अच्छे से हिला ली हूँ और इसे कवर कर दी हूँ। आप किसी प्लेट से इसे कवर कर दें और फ्लेम को मीडियम रखें। यहाँ मैं अदरक लहसुन का पेस्ट यूज की हूँ, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल लें और अच्छी तरह से आप इसे मिक्स कर लें और भून लें। इसे मीडियम फ्लेम पे ही भूनें, बहुत टेस्टी बनेगी सब्जी। इस बात को आप नोटिस कर लें। और यहाँ पे देखिए सब्जी हमारी भुन चुकी है, कितनी अच्छी इसके कलर आ रखे हैं, अच्छी है इसकी कलर, ब्राउन ब्राउन हो रखे हैं, पूरा गोल्डन ब्राउन। अब मैं यहाँ पे वो बॉइल्ड आलू को मैश कर ली हूँ, मैश करके उसमें पानी डालकर मिक्स कर ली हूँ। अब इसे इसमें डालकर दो तीन सेकंड के लिए मिला लें। इसलिए मैं इसने इसको यूज़ किया है क्योंकि हमारी कंसिस्टेंसी गाढ़ी हो जाए, इस सब्जी की कंसिस्टेंसी गाढ़ी रहे, इसलिए मैंने बॉइल्ड आलू का यूज़ किया है। और अब मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी डाल लिया है। पानी आप अपने अकॉर्डिंग डाल लें। पानी मैंने यहाँ पे आधा ग्लास पानी डाल लिया है और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब मैं यहाँ पे क्रश करके कस्तूरी मेथी डालूंगी। मैं यहाँ पे क्रश कर ली हूँ एक चम्मच कस्तूरी मेथी को इस तरह से डाल दें। फिर सबसे लास्ट में हम गरम मसाला का पाउडर आधा छोटे चम्मच यूज़ करेंगे। सबसे लास्ट में यूज़ करें, सब्जी के साथ पहले मत डालें। फिर इसे मिला लें अच्छी तरह से। फिर मिक्स करने के बाद आप इसे इसके ढक्कन को आप लगा दें, प्रेशर कुकर के ढक्कन को लगा दें और फ्लेम को मीडियम टू लो ही रखें और इसे तीन सीटी आने तक आप पका लें। तीन सीटी आने तक ही पकाएं। और यहाँ पे आप देखें ये सब्जी बनकर के तैयार है। कितनी सुन-, सुंदर लग रही है देखने में, इसका कलर भी बहुत अच्छा आया है और बहुत ही खाने में ये टेस्टी है। आप इसे चावल या रोटी के साथ खा सकते हो। बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनी है। आप इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर करना। इस साबुत मसाले के साथ ये बहुत ही टेस्टी बनती है। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना और बेल आइकन को दबा देना।